नमस्कार दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोग मेरे चैनल पर कमेंट्स करके ये पूछते रहते हैं कि राहुल गांधी की जो वायनाड लोकसभा सीट है उसका उपचुनाव क्यों नहीं हो रहा है, उसका उपचुनाव डिक्लेयर करने में देरी क्यों हो रही है। कुछ लोगों को तो लग रहा था कि शायद कर्नाटक के विधानसभा चुनाव के समय ही इस चुनाव को डिक्लेयर कर दिया जाएगा, लेकिन नहीं कराया गया। क्यों नहीं कराया गया? केवल वायनाड ही नहीं, देश में पांच लोकसभा सीटें ऐसी हैं जो खाली चल रही हैं और एक सीट पुणे की सीट तो मार्च के महीने से खाली चल रही है। राहुल गांधी का मामला तो बाद में हुआ, वहां पर भी उपचुनाव नहीं कराया गया है। इसके पीछे केंद्र सरकार की क्या रणनीति है, चुनाव आयोग इस बारे में क्या सोच रहा है, ये मुझे नहीं मालूम। लेकिन सवाल तो उठता है कि एक साल से अधिक का समय अभी भी अगर हम बात करें, अगर जून के महीने की भी, तो लगभग 11 महीने अगली लोकसभा के गठन में बचे हुए हैं। तो ऐसी स्थिति में इन पांच लोकसभा सीटों पर चुनाव तो होना चाहिए। अगर छह महीने का भी कानून ये कहता है, जनप्रतिनिधित्व कानून ये कहता है कि अगर छह महीने का भी समय बाकी है तो फिर इन खाली सीटों पर चुनाव कराया जाना चाहिए। लेकिन चुनाव क्यों नहीं कराया जा रहा, ये बहुत बड़ा सवाल है। इसमें लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम की धारा एक सौ इक्यावन ए के अनुसार लोकसभा की किसी रिक्ति को भरने के लिए उपचुनाव रिक्ति की तिथि से छह महीने की अवधि के भीतर हो जाना चाहिए, यदि सांसद का कार्यकाल एक वर्ष से कम नहीं है। यानी कि मार्च में अगर पुणे के सांसद का निधन हुआ था तो छह महीने के अंदर अंदर मार्च का चुनाव, उस, उस पुणे सीट का उपचुनाव हो जाना चाहिए। आप सोच रहे होंगे कि मैं किन किन सीटों की बात कर रहा हूं, आपको विस्तार से बताने की मैं कोशिश करूंगा। और चूंकि मेरे चैनल का उद्देश्य यही है कि अपने दर्शकों की जानकारी को बढ़ाया जाए, उसको एनरिच किया जाए, तो इस बारे में मैं थोड़ी डिटेल से बात करना चाहूंगा। देखिए, इसमें जो सबसे एक प्रमुख सीट है जिस पर खासी चर्चाएं हुई है, राहुल गांधी के अलावा अगर बात करें, राहुल गांधी पे तो बहुत सारी चर्चाएं हो चुकी हैं, हमने बहुत सारे वीडियो भी बनाए हैं। और राहुल गांधी को सूरत की कोर्ट ने दोषी ठहराया था, आप सबको पता ही है, जो मोदी सरनेम वाला मामला हुआ था कि सारे चोर मोदी क्यों होते हैं। इसके बाद वो सेशन कोर्ट में भी गए थे, वहां से भी उन्हें कोई राहत नहीं मिली थी। अब वो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में जाने वाले हैं, अपील हो, होने वाली है, क्योंकि इस समय जून के महीने में छुट्टियां रहती हैं सभी अदालतों में, तो ये मामला अभी लटक गया था। हो सकता है कि जुलाई के शुरुआती सप्ताह में इस पर कुछ डेवलपमेंट आए और चुनाव आयोग कायदे से वायनाड के नतीजे का इंतजार कर रहा है, क्योंकि इससे पहले लक्षद्वीप का उपचुनाव डिक्लेयर कर दिया गया था, जहां से एनसीपी के सांसद का निधन हो गया था। फिर बाद में, सॉरी निधन नहीं हुआ था, उनको अयोग्य घोषित कर दिया गया था, लेकिन बाद में उनकी अयोग्यता को उसके फैसले पर कोर्ट ने रोक लगा दी थी, तो इस तरीके से उनकी सांसदी बहाल हो गई। तो उस मामले की वजह से वायनाड का मामला रुका हुआ है, लेकिन बाकी जो सीटें हैं वहां पर ऐसे मामले नहीं हैं। ज्यादातर पर तो सांसदों के निधन ही हुए हैं, उस वजह से सीट खाली पड़ी हुई है, उन पर भी चुनाव होना चाहिए। एक ऐसा अजीबोगरीब जो मामला है वो Ghazipur का है। उत्तर प्रदेश की Ghazipur लोकसभा सीट, जहां से बसपा के सांसद हुआ करते थे अफजल अंसारी, मुख्तार अंसारी के बड़े भाई, और दोनों भाइयों को 29 अप्रैल को Ghazipur की एमपी एमएलए कोर्ट ने गैंगस्टर के एक पुराने मामले, लगभग 10-15 साल पुराना मामला था, उसमें दोषी करार दिया था। अफजल अंसारी को 4 साल की सजा हुई थी और मुख्तार अंसारी जो ऑलरेडी जेल में बंद है कई साल से, उसको 10 साल की सजा हुई थी। दोनों ही भाई भाई जेल में पहले से ही बंद हैं, तो इस वजह से इनको अयोग्य घोषित कर दिया गया था और लोकसभा सचिवालय ने 1 मई को Ghazipur लोकसभा सीट रिक्त घोषित कर दी। Ghazipur लोकसभा सीट के बारे में आपको बताऊं कि 2014 में यहां से मनोज सिन्हा, जो इस समय जम्मू कश्मीर के एलजी हैं, पूर्व केंद्रीय मंत्री, वो सांसद चुने थे और उन्होंने भी अंसारी को हराया था। तो उसके बाद से ये सीट जो है BJP निश्चित रूप से जीतना भी चाहती है और अगर ये उपचुनाव होता तो BJP के पास मौका होता, लेकिन मुझे लगता है कि BJP नहीं चाहती कि उत्तर प्रदेश में अभी कोई बाईपोल हो और वो हार जीत के नतीजे का रिफ्लेक्शन अगले लोकसभा चुनाव पर पड़े। हालांकि BJP ने उत्तर प्रदेश में 2 उपचुनाव अभी जीते हैं, आजमगढ़ और रामपुर के, दोनों ही समाजवादी पार्टी से उन्होंने छीने हैं। अखिलेश यादव और आजम खान वाली सीटों को BJP ने जीता है, लेकिन उसके बावजूद भी पता नहीं क्यों BJP यहां से झिझक रही है। बात करते हैं महाराष्ट्र की। महाराष्ट्र से BJP के सांसद पुणे सीट से 72 साल के थे स्वर्गीय Girish Bapat. उनका निधन 29 मार्च को हो गया था। लगभग एक डेढ़ साल से वो बीमार चल रहे थे और बड़े अस्वस्थ थे। कई जगह कुछ उपचुनावों में, कुछ छोटे मोटे विधानसभा के जो उपचुनाव थे उनमें वो पब्लिक मीटिंग के लिए आए तो उनके यहाँ मास्क वगैरह लगा रहता था, ऑक्सीजन सिलेंडर लेकर साथ में आते थे, तो काफ़ी बीमार थे, लेकिन उनका क्षेत्र में दबदबा था। 5 बार के एमएलए रहे और 2019 में पहली बार सांसद का चुनाव लड़ा और यहाँ से वो जीत गए। वो सीट भी रिक्त है। दूसरी जो सीट यहाँ की रिक्त है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। इस देखिए इस इस सीट के बारे में इसलिए मैं भी बता दूं क्योंकि Congress की दृष्टि से ये सीट बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये है चंद्रपुर लोकसभा सीट। चंद्रपुर लोकसभा सीट Congress की दृष्टि से दोस्तों महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि यहां से Congress के इकलौते सांसद थे महाराष्ट्र से सुरेश बालू धनोरकर। उनका 30 मई को बीमारी के बाद निधन हो गया, केवल 47 साल के थे, अपेक्षाकृत काफी युवा थे। उनकी गुर्दे में पथरी की समस्या थी, ऑपरेशन हुआ उनका नागपुर में पहले एक हॉस्पिटल में, फिर उन्हें दिल्ली के मेदांता हॉस्पिटल में ट्रांसफर किया गया गुड़गांव के, और वहाँ पर उनका फिर निधन हो गया था 30 मई को। और उनकी जो पत्नी है प्रतिभा, वो वरोरा भद्रावती सीट है वहाँ की, उन्हीं के लोकसभा क्षेत्र की एक विधानसभा सीट है, उससे एमएलए हैं। चर्चा ये भी है कि Congress उनको भी टिकट दे सकती है, उनकी पत्नी को भी। वैसे इससे पहले बता दूँ कि वो 2014 में जहाँ से उनकी पत्नी इस समय एमएलए वहाँ से वो विधायक बने थे शिवसेना के टिकट पर। लेकिन बाद में वो Congress में चले गए, Congress ने उन्हें लोकसभा की सीट ऑफ़र की और 2019 का चुनाव वो जब लड़े चंद्रपुर सीट से, तो वहाँ से वो जीतने में सफल रहे। और देखिए किसे हराया था उन्होंने, ये भी एक बड़ी महत्वपूर्ण बात है। उन्होंने BJP के दिग्गज नेता, चार बार के सांसद हंसराज अहीर, जो केंद्र मंत्री, केंद्रीय मंत्री भी रहे हैं, उनको हराया था। और देखिए उस समय Congress की इतनी खराब स्थिति थी महाराष्ट्र में कि पूरे महाराष्ट्र में एक ही सांसद उनका जीत कर आया था और वो थे Suresh Dhanorkar. अब चर्चाएँ काफी हैं यहाँ से कि किसको टिकट मिलेगा, कोई कह रहा है उनकी पत्नी को टिकट मिलेगा, कोई कह बेटी को टिकट मिलेगा, लेकिन सवाल यही है कि क्या यहाँ पर चुनाव होगा। और देखिए जो महाराष्ट्र की दोनों लोकसभा सीटें हैं, पुणे की और चंद्रपुर की, इसके बारे में एक बात और भी है कि यहाँ पर उपचुनाव कराने में BJP के सामने सबसे बड़ा चैलेंज दोस्तों ये भी है कि यहाँ पर जो सरकार है इस समय एकनाथ शिंदे और देवेंद्र फडणवीस की जो चल रही है, BJP इसे लेकर कोई रिस्क नहीं उठाना चाहती। उन्हें लगता है कि अगर इस तरह के उपचुनाव में हार का सामना करना पड़ गया गठबंधन को तो दिक्कत हो सकती है। मैसेज ये जा सकता है कि जो गठबंधन है वो सक्सेसफुली काम नहीं कर रहा है। बहुत सारी चीजें थॉट्स में चल रही हैं। हालाँकि मुझे लगता है कि चुनाव तो यहाँ पर होगा, लेकिन अभी नहीं तो हो सकता है कि कुछ महीने के बाद हो। अभी आने वाले समय में कई राज्यों के चुनाव होने, उनके साथ भी यहाँ चुनाव कराया जा सकता है। एक और सीट बचती है लोकसभा की, वो है Ambala की सुरक्षित सीट, रिजर्व सीट, जहाँ से पूर्व केंद्रीय मंत्री ratan lal kataria दो तीन बार, तीन बार सांसद रहे हैं वहाँ से BJP के। उनका 18 मई को बीमारी के कारण चंडीगढ़ का जो पीजीआई है उसमें निधन हो गया था। खबर यह है कि उनकी पत्नी को BJP टिकट वहाँ से देगी, लेकिन वहाँ चुनाव नहीं कराया जा रहा है। हरियाणा को लेकर BJP वैसे भी चिंतित है, क्योंकि हरियाणा में जिस तरीके से किसान मूवमेंट और आरक्षण का मुद्दा और दूसरे बहुत सारे मसले, इसके साथ जो गठबंधन में उनकी सरकार है, जननायक जनता पार्टी जेजेपी दुष्यंत चौटाला वाली जो डिप्टी सीएम भी है वहाँ के, उनके साथ भी उनकी खटपट शुरू हो गई है। तो ऐसी स्थिति में भारतीय जनता पार्टी हरियाणा का उपचुनाव लेकर भी चिंतित है। यहाँ से कुमारी सैलजा Congress की जो प्रदेश अध्यक्ष भी रही है यहाँ की और केंद्रीय मंत्री भी रही हैं, वो भी सांसद यहाँ से रह चुकी हैं, तो उनका भी यहाँ पर काफ़ी दबदबा है। दलित नेताओं में उनकी भी अच्छी खासी पहचान है। हालाँकि हुड्डा उनको पसंद नहीं करते। और ratan lal kataria जिनका भी निधन हुआ है, ये 2019 से 2021 तक केंद्र में मंत्री रहे थे, राज्य मंत्री रहे थे। और 2021 में जो मेजर शिफ्ट किया था नरेंद्र मोदी ने, जिसमें मनसुख मंडाविया, और अश्विनी वैष्णव, ये सब लोग जब मिनिस्टर बनाए गए थे और हर डॉक्टर हर्षवर्धन, पोखरियाल, रविशंकर प्रसाद को हटाया गया था, उसी समय ratan lal kataria को भी हटाया गया था। वैसे पुराने नेता थे कटारिया साहब, वयोवृद्ध नेता थे। उन्नीस में ये रादौर सीट थी यहाँ की विधानसभा की, वहाँ से एमएलए भी रह चुके थे। तो इन पाँच सीटों पे वायनाड, Ghazipur, पुणे, चंद्रपुर और Ambala, इन सीटों पर उपचुनाव क्यों नहीं कराया जा रहा है, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। राजनीतिक गलियारों में इस पर चर्चाएँ हो रही हैं। यह भी माना जा रहा है कि जब तक केंद्र सरकार नहीं चाहेगी चुनाव आयोग आगे नहीं बढ़ सकता, लेकिन रिस्क है। वायनाड के नतीजे को लेकर सभी लोगों का यह मानना है कि वायनाड को लेकर, वायनाड में राहुल गांधी की सीट पर स्टे होता है या नहीं, इसका इंतजार कर रही है केंद्र सरकार। अगर इस पर स्टे हो जाता है तो बाकी चारों सीटों पर उपचुनाव का ऐलान आसानी से कर दिया जाएगा। ये मामला अटका हुआ है। वैसे एक बात बताऊँ मैं आपको, अभी 2021 की बात है जब उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव में एक साल का समय शेष था। 2022 के मार्च में आपको पता ही है कि उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव हुए थे, तो 2021 में कई सांस, कई विधायकों का निधन हो गया था उत्तर प्रदेश के कोविड की वजह से। विजय कश्यप थे जो मंत्री भी थे चरथावल से, उनका भी निधन हुआ था। कई और विधायकों का निधन हो गया था। लगभग मेरे ख्याल से जो अगर मेरे ध्यान पड़ रहा है, छह सात सीटें ऐसी थी जो उत्तर प्रदेश की खाली रही थी पूरे साल। लेकिन उस समय सरकार ने यह कह दिया था, चुनाव आयोग ने कह दिया था कि कोविड के कारण चुनाव कराना कोई उचित नहीं है, क्योंकि मार्च 2022 में तो यहाँ के विधानसभा चुनाव ड्यू ही है। लेकिन क्या सांसद की जो सीट है, लोकसभा की जो सीट है, उनको इतने समय तक होल्ड किया जा सकता है? ये एक बहुत बड़ा सवाल है। अभी तेलंगाना, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ के चुनाव होने हैं और नॉर्थ ईस्ट में भी चुनाव होना है एक राज्य का, मिजोरम का शायद चुनाव होना है। तो ऐसी स्थिति में क्या उन चुनावों के साथ ये चुनाव होंगे या उनसे पहले ही ये लोकसभा के चुनाव होंगे? इस पर सबसे बड़ा जो मामला अटका हुआ है वो वायनाड लोकसभा सीट का अटका हुआ है, जहाँ से राहुल गांधी की सदस्यता गई है और उन्हें अयोग्य घोषित किया गया है और वो इस फैसले के खिलाफ कोर्ट में उच्च अदालत में अपील भी कर रहे हैं। तो मुझे लगता है कि चुनाव आयोग भी फूंक फूंक कर कदम रख रहा है और इसी वजह से इस मामले में इतनी देरी की जा रही है। तो देखते हैं उपचुनाव ये कब तक होते हैं। वैसे तो मुझे लगता है कि होंगे जरूर, लेकिन कब होंगे ये एक बहुत बड़ा सवाल है और इसकी डिले होने की अलग-अलग वजहें हैं हर राज्य में मुझे नजर आ रही हैं। चर्चा होती रहेगी, बात होती रहेगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा। चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन जरूर प्रेस करें, वरना मैं अक्सर लाइव आता हूं और आपको लाइव आने का पता नहीं चलेगा। नमस्कार।